दिशा सालियान केस को लेकर लगातार एक नए नए विटनेस जो है वो सामने आ रहे हैं। हम हम जिनसे बात करना चाह रहे हैं वो एंबुलेंस के मालिक है, जो कभी कोई कांदिवली या मलाड इस इलाके में कोई भी अगर कोई केस आते हैं, फिर चाहे सुसाइड के हो या मर्डर के केस हो, तो पुलिस की ओर से, मुंबई पुलिस की ओर से इनका भी कॉल जाता है, क्योंकि इनका खुद एंबुलेंस का सर्विस है। हम इनसे बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो आपका नाम जानना चाहेंगे।
मेरा नाम पंकज सेंदाने है और पिछले तेरह साल से मैं एंबुलेंस सर्विस का बिजनेस कर रहा हूँ।
सर, दिशा केस को लेकर आपको क्या जानकारी, क्योंकि जहां तक पता चल रहा है कि उस रात में यानी आठ तारीख के रात को आपको कॉल आया था, तो इसके बारे में जानकारी दीजिए, कितने बजे कॉल आया था, किसने कॉल किया था?
मेरे को डेढ़ से पौने दो के दरमियान एक कॉल आया था जन कल्याण नगर से कि यहाँ पे किसी ने सुसाइड किया है, वहाँ पे इमीडिएटली एम्बुलेंस लेके आओ। उसके दस मिनट के अंतर पे जब मैं वहाँ
सर, कॉल कॉल किसकी ओर से आया था?
मेरे को मुंबई पुलिस से कॉल आता है, ऐसा कोई सुसाइड होता है तो मुंबई पुलिस से कॉल आता है। तो जब कॉल आया तो मैं दस से पंद्रह मिनट के अंतर पे जब वहाँ स्पॉट पे पहुँचा, वहाँ पहुँचने के बाद में पता चला कि उन्होंने ऑलरेडी प्राइवेट कार में उनको लेके गए करके। वहाँ कॉल कैंसिल करने के बाद में मैं सेकंड बॉडी पिकअप करने के लिए गया था।
और और क्या हुआ था, मतलब सर आपसे डिटेल में जानेंगे। और क्या है कि आठ तारीख को रात को सबसे पहले आपको किसने कॉल किया था और आप वहाँ पर जब पहुँचे तो आपको किसने बताया कि ऑलरेडी बॉडी जो है वो लेके जा चुके हैं और कौन लेकर गए थे, इसके बारे में कोई जानकारी?
अच्छा, अभी वहाँ जब मैं स्पॉट पे पहुँचा मैडम, तो उस उस समय जब वहाँ पे कुछ लोगों की लोग जमा थे, पुलिस की गाड़ी भी थी, तो जब एम्बुलेंस लेके पहुँचा तो उन्होंने बताया कि ऑलरेडी उन लोग उसके जो नेबर थे या दोस्त लोग थे उन्होंने उनको गाड़ी में लेके गए करके। जब सेकंड बॉडी पिकअप करके मैं जब शताब्दी हॉस्पिटल पहुँचा तो उसके एक आधे घंटे के अंतर पे वही गाड़ी में उन लोग उस मैडम को लेके आए थे। ट्रॉली पे उतारे, ट्रॉली पे उतारने के बाद में जब डॉक्टर ने उनको चेक किया तो उसका मयत घोषित कर दिया था।
आपने जब देखा था बॉडी, जाहिर सी बात है आपको उस समय पता नहीं होगा कि शख्स महिला कौन है करके। आपने जब उनको पहली बार देखा था तो किस स्थिति में उनकी बॉडी थी और उस समय डॉक्टर्स और जो पुलिस वहाँ पर मौजूद थे उनका कोई कुछ कहना था उसके बारे में?
ऐसा था कि बॉडी के पूरे बदन पे इंजर्ड था, उनके दाढ़ी पे यहाँ पे एक से डेढ़ इंच का खड्डा था, दो तीन दांत टूटे हुए थे, आँख नाक से मुंह से सब जगह से ब्लीडिंग था, एक हाथ उनका ऑलरेडी मुड़ा हुआ था। तो जब वो डॉक्टर ने देखा, पुलिस वाले इंक्वेस्ट पंचनामा कर रहे थे, तो हिसाब से तो लग रहा था कि उन्होंने सुसाइड ही किया करके।
जब आप आप कह रहे हो कि आप दूसरे बॉडी को लेकर शताब्दी हॉस्पिटल हॉस्पिटल पहुंचे थे, पर दिशा सालियान की बॉडी को ऑलरेडी उनके फ्रेंड लेके आए थे, तो उनके दोस्त में से आपने किसी को देखा था कि कोई था उनके साथ में या कौन था, कितने लोग थे,
कैसा है मैडम, वो शताब्दी हॉस्पिटल में अभी कोरोना के माहौल में ना अंदर किसी को इंटर करने देते नहीं है। एक तो पुलिस वाले रहते हैं या तो सरकारी कर्मचारी रहते हैं तो एम्बुलेंस वाले रहते हैं। जब बॉडी अंदर इंटर हो जाता है तो उन लोगों को सबको बाहर निकाल दिया जाता है। और जिस समय हम लोग बॉडी रैपिंग कर रहे थे उस समय उधर पे दो महिला कर्मचारी उनकी बॉडी रैपिंग करने के लिए रुके थे, उनका वो बॉडी इंक्वेस्ट कर रहे थे तो पुलिस वाले और कर्मचारी थे, बाकी लोगों को हमने नहीं देखा उस समय।
कौन लेकर आया था उनका दिशा सालियान?
उसके पुलिस वाले का ऐसा कहना था कि उसके दो दोस्त लोग थे, अभी उनका नाम तो मुझे पता नहीं, अननोन पर्सन थे। हम लोग का काम है बॉडी पिकअप करना, ड्रॉप करना, इसके अलावा अपन नहीं इंक्वायरी रखते ज़्यादा।
तो आप बता रहे हो कि जब दिशा सालियान को आपने जब देखा था, जब वो स्ट्रेचर से उसकी बॉडी लाई गई थी तो इंजरीज थी, आ, और फिर डॉक्टर के ओर से मृतक को घोषित कर दिया गया था। फिर सिचुएशन को देखकर उस समय आ, क्या लगा था और कितने पुलिस वालों का उस समय कोई जांच को लेकर, और इम्पोर्टेंटली आपने खुद देखा था तो पुलिस वालों से कोई बातचीत की गई?
नहीं, पहली बात तो ऐसा है, जब पुलिस को कॉल आता है तो सबसे पहला अगर बॉडी है या पेशेंट है उन लोग बीएमसी हॉस्पिटल लेके जाते हैं। बीएमसी हॉस्पिटल लेके जाने के बाद अगर वो डॉक्टर ने मयत घोषित कर दिया तो सबसे पहला उसका बॉडी इंक्वेस्ट पंचनामा करते हैं, उसके बाद में स्पॉट पंचनामा करते हैं। उसके बाद में स्पॉट पंचनामा हो जाने के बाद में जो लेबर लोग उसको लेके आए थे उठा के, जो दोस्त थे उसके रिश्तेदार थे, उन लोग का स्टेटमेंट होता है। वो स्टेटमेंट होने के बाद में बॉडी पोस्टमार्टम में जाता है।
आप बता रहे थे कि हाथ मुड़ा हुआ है, इंजरीज है, तो ये इंजरीज आपने कब देखी और किस कंडीशन में दिशा सालियान की बॉडी को आई थी?
जिस समय मैं सेकंड बॉडी जब मैं वहाँ से लेके गया था, उस समय पे जब वो ट्रॉली पे लेके आए थे तो उनका ऑलरेडी हाथ मोड़ा हुआ था, बैंड था पूरा, पूरा चेहरे पे इंजर्ड था, यहाँ पे खड्डा था, जैसा मैंने देखा है वैसा मैंने आपको बता दिया। तो जब मैंने पुलिस वाले लोग को पूछा कि ये कौन सा बॉडी है, तो उन्होंने मुझे बताया कि मालिनी में जो सुसाइड हुआ वही है करके। तब मुझे पता चला कि जो कॉल के लिए हम लोग गए थे, जो कैंसिल हुआ था, वो यही बॉडी है करके। तो जब हमने उसको पूछा कि अरे मेरे को तो आधा पौना घंटा पहले कॉल आया था, तो उन्होंने बताया कि वो लोग ऑलरेडी दो हॉस्पिटल लेके गए थे, प्राइवेट हॉस्पिटल ने जब उनको मना कर दिया तो तब उन लोग शताब्दी हॉस्पिटल लेके आए थे।
तो मतलब पहले दो हॉस्पिटल प्राइवेट हॉस्पिटल लेके गए थे, फिर मना करके यहाँ पर लेकर आए।
हाँ, पहले उन लोग शायद से एवर्शन नर्सिंग होम गए थे, उसके बाद में तुंगा हॉस्पिटल गए थे, उसके बाद फिर वो दो हॉस्पिटल ने नहीं लिया तो उन लोग शताब्दी हॉस्पिटल लेके आए।
एक आखिरी सवाल, बहुत सारे सवाल दिशा सालियान के कपड़ों को लेकर आ रहे थे कि उनकी बॉडी, मतलब बॉडी में कपड़े नहीं थे। आपने जब देखा तब क्या कंडीशन थी और उसके बाद क्या प्रोसीजर जो है हॉस्पिटल की ओर से किया गया था?
मैडम कैसा है, जब बॉडी कोई लेडीज़ हो या जेंट्स हो, जब भी वो हॉस्पिटल में आता है तो उसका इंक्वेस्ट पंचनामा, बॉडी पंचनामा जब होता है तो उसके पूरे कपड़े निकाले जाते हैं, क्योंकि वो कपड़े उनके रिश्तेदार को दिखाए जाते हैं कि आपके ही पर्सन के हैं या नहीं, ये पहचान दिखाने के लिए कपड़े निकाले जाते हैं। जिस समय वो बॉडी आया था, जब भी वो पेशेंट आया था ट्रॉली पे, तो ऑलरेडी उनके बदन पे लाल कलर का टॉप था, ग्रे कलर का लेगिंग्स था, जिसके वो ब्लैक कलर का डॉट डॉट था, वो इस प्रकार का उन्होंने कपड़ा पहना हुआ था। जिस समय शताब्दी हॉस्पिटल से उसको भगवती लेके जाया जाता है पोस्टमार्टम के लिए, तो उस समय उनको पूरा आ, कपड़ा निकाल के उसको दूसरे कपड़े में रैप करके फिर उसको भगवती पहुंचाया जाता है।
तो यानी जब लाया गया था शताब्दी हॉस्पिटल में तब उनके बॉडी पर कपड़े थे, बस इंजरीज दिखाई दे रहे थे जो काफ़ी विजिबल थे।
बदन पे कपड़े थे
और
जो ऊपर इंजोर्ड दिखा दिया रहता वो तो सामने दिखा देता, हाथ मोड़ा हुआ था। जिस हिसाब से मैंने पहले भी बहुत सारे सुसाइड केस निकाले हैं, बहुत सारी बॉडी गिरी है, फैटल हुआ है, ऐसे बहुत से किस्से मैंने निकाले हैं। उस प्रकार की ये भी ये भी बॉडी थी, वो हिसाब से मुझे तो लगता है कि सुसाइड ही है।
आपको कितने बजे कॉल आया था रात को, जब आपको जाने के लिए कहा था जन कल्याण मार्ग में, तो कितने?
डेढ़ से पौने दो के दरमियान आया था madam, one forty one forty five across.
मतलब 9 तारीख को रात के डेढ़,
आठ तारीख की रात को वही नौ तारीख की सुबह को बारह बजे के बाद में।
तो यानी नौ तारीख के रात को डेढ़ बजे, रात के डेढ़ बजे।
आठ तारीख की रात को, नौ तारीख की सुबह को मेरे को पौने दो बजे कॉल आया था।
Alisha is now joining us live. Alisha, of all the testimonies we've been able to put out, be it Disha Salian's friends, be it uh, Rohan Rai's associates, be it people uh, from the neighborhood, several questions that have come to light one after the other. Also after the sensational disclosures made by Nitesh Rane, including of how he said that a possible assault also took place on her. And now this ambulance driver is also saying that he saw some unusual injury marks. और जानकारी दीजिए, आप क्या बनाते हैं इस कॉन्वर्सेशन से, अलीशा?
देखिए बिल्कुल, हमने जिससे बात की है वो एम्बुलेंस के ओनर और ड्राइवर है और ये वो शख्स है जो कि सबसे पहले खुद जो मानवाली पुलिस स्टेशन की ओर से इनको खुद बुलाया गया था। करीबन रात के डेढ़ बजे का समय था, जैसे वो बता रहे कि डेढ़ या फिर वन फोर्टी फाइव ए एम को जहां पर उनको बुलाया गया था। पर जैसे ही वो उस लोकेशन पर पहुंचे थे, देखिए उनको बताया गया था कि एक सुसाइड का केस है जहाँ पर बॉडी जो है वो हॉस्पिटल में लेके जानी है जन कल्याण मार्ग में, जहाँ पर फिर वो जैसे ही वहाँ पर पहुँचे उसके बाद जो है वो देखते हैं कि ऑलरेडी एक प्राइवेट गाड़ी में जो दिशा सालियान की जो बॉडी है वो ऑलरेडी एक प्राइवेट गाड़ी में लेके जाया जा रहा है। उसके बाद फिर कहीं ना कहीं वो अपने दूसरे काम के लिए पहुंचे थे, पर जैसे ही वो शताब्दी हॉस्पिटल पहुंचे थे तो उन्होंने देखा कि दिशा सालियान को एक गाड़ी में, प्राइवेट गाड़ी में करीबन दो लोग थे जो उनको अस्पताल में लेकर आए थे। और एक तरफा ये भी बताया, ये सबसे बड़ा एक खुलासा किया गया था कि पिछले दो हॉस्पिटल्स थे जो प्राइवेट हॉस्पिटल में जहाँ पर लेके गए थे, पर उस प्राइवेट हॉस्पिटल में उनको एंट्री न देने की वजह से जो है शताब्दी के जो सरकारी हॉस्पिटल है वहाँ पर लेके गए। पर एक सबसे इम्पॉर्टेंट, क्योंकि इस इंसान जो शख्स जिसके साथ हमने बातचीत की है उसकी टेस्टिमनी इसीलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि उनका ये कहना है कि जैसे दिशा सालियान की जो बॉडी है उसको गाड़ी से निकालकर जब ट्रॉली पर रखा गया था, रखने के बाद उन्होंने कई ऐसी इंजरीज देखी गई थी। सबसे पहले उन्होंने अपने फेस पर कई ऐसी इंजरीज देखी और इम्पॉर्टेंटली उनके चिन में एक डीप होल बताया जा रहा है, करीबन 1.3 इंच का जो होल है वो दिखाई दे रहा था। साथ ही उनके जो आर्म्स है वो मुड़े हुए थे, वो ट्विस्टेड थे। तो ये सारी चीज़ें जो सामने लाई गई है और खुद जो एम्बुलेंस का जो ड्राइवर है, जो ओनर है, उन्होंने खुद शताब्दी हॉस्पिटल में दिशा सालियान की बॉडी को देखे। देखिए शुरुआती में पता नहीं था कि यही दिशा सालियान है, पर आखिरकार जब उनको एक प्राइवेट गाड़ी में लाया गया और उनको ये सारी चीज़ें इसलिए याद है क्योंकि उनको सबसे पहले उसी बॉडी को बुलाने के लिए वहाँ पर उसी बिल्डिंग पर बुलाया गया, पर उन्होंने देखा कि उन्हीं के सामने जो है एक रेड गाड़ी।
हम्म जी जी So that was the ambulance driver on the night of June 8th who was called. He was dialed to get the body to the hospital, but uh, uh, of what he says that once again several testimonies like have been pointing out that the friends of Disha Salian had already taken the body to the hospital. Uh, thank you, Alisha, for